दोस्तों, आज की वीडियो में मैं साल 2013 में रिलीज हुई एक Turkish horror movie Seytan i Racim की स्टोरी को एक्सप्लेन करूंगा, जिसका दूसरा नाम डीमन मैनिपुलेशन भी है। और मैं आप सभी को ये बता दूं, इस मूवी का पार्ट टू भी है, जिसको जल्द ही हमारे चैनल पर एक्सप्लेन किया जाएगा। दोस्तों, इस मूवी में हमें अजाजिल नाम के जिन के बारे में बताया गया है, जिसको इब्लिस के नाम से भी लोग जानते हैं। दरअसल अजाजिल को गॉड की बनाई हुई क्रिएशन, जो कि हम इंसान हैं, उनसे बहुत ही ज्यादा जलन होती थी, क्योंकि गॉड ने उन्हें मिट्टी से बनाया था और लाख गलतियों के बाद भी इंसान गॉड को हमेशा ही चाहते रहते थे, जिस बात से अजाजिल को बहुत ही प्रॉब्लम थी। और इसीलिए अजाजिल इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन बन गया। फिर चाहे वो इंसान अजाजिल की पूजा ही क्यों ना करे, अजाजिल किसी को भी नहीं छोड़ता था। और इस मूवी के जरिए हमें बहुत ही अच्छा मैसेज भी दिया गया है, जिसके बारे में हम आखिरी में जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं इस मूवी की एक्सप्लेनेशन को। फिल्म के शुरुआती क्रेडिट्स में हमें किसी का अबॉर्शन होते हुए दिखाया जाता है, जिसके बाद हम मूवी के लीड कैरेक्टर एमरा को देखते हैं, जो कि एक डरावने सपने के कारण जाग जाता है। और फिर जब वो अपने कमरे के बाहर जाता है तो उसे एक दूसरे कमरे से किसी तरह का काला धुआं जाते हुए दिखाई देता है, जिसके बाद वो उस रूम में जाकर देखता है तो उसे वहां उसका दोस्त सैलही सोता हुआ मिलता है, जिससे एमरा उससे जाकर पूछता है कि क्या तुम ठीक हो, जिस पर सैलही कहता है कि हाँ मैं तो ठीक हूँ, लेकिन तुम्हारी हालत कुछ ठीक नहीं लग रही। जिस पे एमरा उसे उस काले धुएं के बारे में बताता है जो कि उसने सैलही के कमरे में जाते हुए देखा था, जिस पर सैलही कहता है कि ये तुम्हारा बस एक वहम होगा, और वो एमरा को वहां से जाने को बोलकर सो जाता है। जिसके बाद अगली सुबह हम एमरा और सैलही के बीच की बातों से समझ पाते हैं कि सैलही एमरा से किसी बात से नाराज था। जिसके बाद सैलही और एमरा घर से बाहर निकलते हैं, लेकिन कुछ देर बाद एमरा वापस आता है और सैलही के कमरे में जाकर वहां पर कुछ छानबीन करने लगता है, जहां पर उसे सैलही के बेड के नीचे एक अंगूठी मिलती है जिसमें किसी तरह का कोई सिंबल बना हुआ था। और उस अंगूठी के पीछे सैलही की एक फोटो होती है जिसमें उसकी आंखें एकदम काली होती हैं। तभी वहां पर एमरा को अचानक से एक कुत्ता दिखाई देता है जो कि उसी पर भौंक रहा था, लेकिन अगले ही पल वो कुत्ता वहां से गायब हो जाता है, जिसके बाद एमरा डरकर वहां से भाग जाता है। अब उसी दिन की रात में सैलही गुस्से में एमरा के रूम में आता है और उससे पूछता है कि तुम मेरे रूम में क्यों गए थे, जिस पर एमरा उसे कहता है कि वो उसके रूम में नहीं गया था। जिसका जवाब देते हुए सैलही कहता है कि मुझे उन्होंने बताया है कि तुम मेरे रूम में आए थे, इसीलिए तुम झूठ मत बोलो। तो एमरा उससे पूछता है कि किसने उसे बताया, तो इस पर सैलही बिना उसे कुछ जवाब दिए वहां से चला जाता है। जिसके बाद रात को एमरा टीवी बंद करने जाता है, जिसमें से सिग्नल ना आने की वजह से व्हाइट नॉइस आ रहा होता है, लेकिन तभी टीवी के पास जाते ही एमरा के ऊपर उस टीवी से निकलकर कई सारे कीड़े हमला कर देते हैं। और एमरा देखता है कि कोई उसका दरवाजे का लॉक खोलने की कोशिश कर रहा है। एमरा समझता है कि ये सब सैलही कर रहा है और वो तुरंत सैलही के रूम को जोर जोर से पीटने लगता है, लेकिन वो दरवाजा नहीं खोलता। जिसके बाद वो सैलही को कॉल लगाता है तो सैलही उसे बोलता है कि मेरे कमरे में मत आना, जिसके बाद एमरा वापस अपने कमरे में चला जाता है। अब सुबह होते ही एमरा सैलही को वो कॉल रिकॉर्ड दिखाकर पूछता है कि ये सब क्या है, जिस पर सैलही उसे देखकर अजीब तरह से हंसता है। और हम यहाँ देख पाते हैं कि सैलही का बर्ताव कुछ अजीब होता जा रहा था। इसके बाद हम उसी काले धुएं को सैलही के रूम में वापस से जाता हुआ देखते हैं। फिर कुछ देर बाद एमरा सैलही को ठंडे दिमाग से बात करने के लिए बुलाता है और उससे माफी मांगता है कि वो उसकी एब्सेंस में उसकी रूम में गया था, लेकिन उसने ऐसा इसलिए किया था क्योंकि उसे सैलही की फिक्र हो रही थी। जिस पर सैलही उससे कहता है कि मेरी फिक्र छोड़ो और अपनी फिक्र करो, और फिर वो एमरा को अपने रूम में लेकर जाता है और वो रिंग दिखाता है। तो एमरा उसे कहता है कि इसमें जो फोटो मैंने देखी थी ये वो फोटो नहीं है, क्योंकि जो मैंने देखा था उसकी आंखें नहीं थी। जिस पर सैलही कहता है कि ये वही रिंग है और तुमने वही देखा जो तुम्हें देखना चाहिए था। जिसके बाद सैलही आगे कहता है कि वो जानता है कि तुम्हें कुछ दिनों से रोज रात को नाइटमेयर्स आ रहे हैं, इसीलिए तुम हमें ज्वाइन करो और सब कुछ ठीक हो जाएगा। जिस पर एमरा कहता है कि तुम किसकी बात कर रहे हो, तो इसके जवाब में सैलही उसे पांच जिन के नाम लेता है, जो कि कायूम, मनीक, मरहब, ताइकल, अशरफ होते हैं, जो कि सब जिन्स ऑफ डीमंस कहलाते हैं। अब एमरा के तैयार होने पर सैलही कमरे के चारों तरफ एक कैंडल्स का घेरा बनाकर एमरा के साथ एक रिचुअल शुरू करता है। दरअसल ये कैंडल्स जिन से कम्युनिकेट करने का एक जरिया होती हैं। अब सैलही कुछ इंचांटमेंट पढ़ना शुरू करता है, जिसके बाद उसके अंदर जिन आ जाता है और चारों तरफ की दीवारें काली पड़ने लगती हैं, जिससे एमरा डर जाता है और सैलही से कहता है कि तुम ये क्या कर रहे हो। तो सैलही उसे जवाब देता है कि तुम ही तो ऐसा चाहते थे, इसीलिए मैं ये सब तुम्हारी मर्जी से कर रहा हूँ। जिस पर एमरा कहता है कि मैं तुम्हारे साथ अब नहीं रह सकता। और अगली सुबह एमरा अपने पेरेंट्स के घर आ जाता है, जहाँ पर उसके माता पिता और दादा दादी होते हैं और इसी तरह अचानक से उसके यहाँ आने का कारण पूछते हैं, जिस पर एमरा उन्हें बताता है कि कुछ दिनों से उसके साथ अजीब सी घटनाएं हो रही हैं और साथ ही उसे रोज डरावने सपने आ रहे हैं, जिनकी वजह से वो रात भर सो नहीं पाता है। तो उसके पिता उससे कहते हैं कि मैं तुम्हें एक ओझा के पास लेकर चलूंगा, लेकिन एमरा के ग्रैंडफादर उससे बोलते हैं कि तुम सिर्फ गॉड पर विश्वास रखो, वो तुम्हारी हर कदम पे मदद करेंगे और तुम्हें ये सब ओझा और ताबीज के चक्करों में नहीं पड़ना चाहिए। जिसके बाद उसी रात को एमरा को फिर से नाइटमेयर आते हैं, जिसमें उसे एक एंटिटी हॉन्ट करती है और वो डर कर उठ जाता है, जिसकी आवाज से उसके पिता वहां पर आ जाते हैं और उससे सुबह ही ओझा के पास चलने के लिए कहते हैं। फिर अगली सुबह एमरा और उसके पिता एक गांव में किसी ओझा के पास जाते हैं, जहां पर एक घर में एक ओझा और एक लड़की होती है जो कि शायद उस ओझा के लिए काम करती है। जिसके बाद ओझा एमरा को गौर से देख रहा होता है और उससे उसका हाथ आगे करने को कहता है। एमरा के हाथ आगे करते ही वो उसके हाथ में कट मारकर उसका ब्लड पानी में गिराता है, जिसमें कुछ पेपर्स पड़े होते हैं और फिर वो एमरा को वहां से जाने के लिए कहता है और एमरा ऐसा ही करता है। इसके बाद एमरा के पिता उसे एक सील देते हैं जो कि ओझा ने उन्हें एमरा के लिए दी थी, जिसे एमरा को हमेशा अपने पास रखना होगा। अब एमरा के घर में हम कुछ काले सायों को भटकता हुआ देख पाते हैं, जिसके बाद अगले सीन में एमरा को उसके पिता बताते हैं कि सैलही को उसके नेबर्स ने एक मेंटल असाइलम में एडमिट करवा दिया है, क्योंकि वो अपने आप से ही आजकल बैठे बातें करता हुआ दिखता था। ये सुनते ही एमरा सैलही के पास पहुंचता है और उससे पूछता है कि आखिर मेरे साथ जो भी हो रहा है उसकी वजह कहीं तुम तो नहीं हो और आखिरकार तुम्हें हो क्या गया है। इस पर सेलही उससे कहता है कि तुम्हारे पास वक्त बहुत कम है, वो जल्द ही तुमको लेने आएंगे, लेकिन मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ। और फिर सेलही एमरा से कहता है कि अगर तुम चाहते हो कि तुम्हें रात को वो सपने आना बंद हो जाएं तो तुम मेरे रूम से उस अंगूठी को लेकर उसके पीछे मेरी फोटो जला दो और उस जगह अपनी फोटो लगा दो और वहां पर तुम्हें एक किताब मिलेगी जिस पर बने सिंबल्स को तुम एक सादे पेपर पर बनाओ और जब भी तुम्हें कभी नाइटमेयर्स आए तो उन पेपर को जला दो और उन पेपर्स को जलाते समय एक चीज का ध्यान रखना, उस किताब में लिखी हुई सभी इंचांटमेंट को पढ़ते रहना। जिसके बाद एमरा सैलरी के कमरे में जाकर उस रिंग और किताब को लेकर आता है और सैलही की फोटो जलाकर रिंग के पीछे अपनी फोटो लगा देता है। अगले सीन में रात को फिर से एमरा को नाइटमेयर आता है जिसमें उसे एक लड़की दिखाई देती है जिसके बॉडी से ब्लड गिर रहा होता है और उसके पीछे एमरा उसका नाम पुकारते हुए एक कमरे में आता है जो कि नूरदान होती है, लेकिन नूरदान वहां से गायब हो चुकी होती है और एक स्पिरिट एमरा पर अटैक कर देती है जिससे एमरा बहुत डर जाता है। इसीलिए उसके पिता अगली सुबह उसे फिर से लेकर ओझा के पास जाते हैं, जहां ओझा एमरा से पूछता है कि क्या तुमने कभी किसी बच्चे को मारा है, जिसका एमरा ना में जवाब देता है। तो ओझा उससे पूछते हैं कि क्या तुमने कभी राख को पानी में डाला है या पानी से अलग किया है, जिसका जवाब एमरा ना में ही देता है। अब यहाँ पर ओझा किस बारे में बात कर रहा था इसका हमें आगे पता चलेगा। इसके बाद ओझा एमरा को कुछ देते हुए कहता है कि इसे हमेशा अपने पास रखना और अपने आसपास किसी भी फोटो और शीशे वगैरह को हटा देना। जिसके बाद घर पर एमरा के पिता उसके कमरे से सभी फोटोज और शीशे निकाल लेते हैं। फिर घर आकर एमरा उस किताब को देखता है तो उसमें उसे कुछ फोटोग्राफ्स मिलते हैं जिसमें वो सेलही और उनकी दोस्त नूरदान साथ में होते हैं, जिसमें एमरा का चेहरा सभी फोटोज में बिगाड़ा गया होता है। जिसके बाद वो सोने चला जाता है जहां उसे अपने माथे पर खून गिरता हुआ महसूस होता है और वो वॉशरूम में जाता है, जहां शीशे में उसे अपने माथे पर किसी तरीके का सिंबल दिखाई देता है जिसे वो तुरंत धोता है और वो ठीक हो जाता है। लेकिन उसके जाने के बाद हमें एमरा का डुप्लीकेट शीशे में खड़ा हुआ दिखाई देता है। अब अगले दिन एमरा फिर से अपने पिता के साथ ओझा के पास जाता है, जहां पर ओझा एमरा से पूछता है कि जो मैंने तुम्हें कल दिया था क्या वो अभी भी तुम्हारे पास है, जिसका एमरा ना में जवाब देता है। फिर ओझा उस पर गुस्सा करते हुए कहता है कि तुम्हारे पास उसकी जगह एक रिंग ऑफ सोलेमोन है जो कि शैतान की दुनिया को इस दुनिया से जोड़ने का काम करती है। और वो फिर एमरा को वहां खड़ी लड़की की तरफ देखने को कहता है, जहां पर एमरा को उस लड़की का फेस गायब दिखाई देता है और वो ओझा के कहने पर अपने पिता से पूछता है कि यहाँ पर कितने लोग मौजूद हैं, जिस पर उसके पिता बताते हैं कि यहाँ पर सिर्फ तीन ही लोग मौजूद हैं। मतलब कि एमरा के पिता को वो लड़की नहीं दिखाई दे रही थी और यहाँ पर खुलासा होता है कि वो कोई और ही एंटिटी थी। जिसके बाद ओझा एमरा को यहाँ रुकने के लिए कहता है और फिर उसी रात एक कमरे में एमरा सो रहा होता है, जहाँ वो लड़की उसकी रक्षा के लिए वहीं पर होती है कि तभी आधी रात को एमरा को वहां पर शीशे में नूरदान दिखाई देती है। फिर वहां एमरा की रक्षा के लिए वो लड़की आ जाती है, लेकिन उस एंटिटी को भी जिन अपने साथ ले जाते हैं और फिर एमरा पर वो अटैक कर देते हैं। तभी ऐन वक्त पर ओझा आकर उसको बचा लेता है और कहता है कि मैंने इस घर को चारों तरफ से सील कर दिया है, लेकिन सुबह होने से पहले यहाँ से बाहर मत निकलना क्योंकि वो जिन सोलेमोन की रिंग को लेने आए हुए हैं। अब एमरा अपने घर लौट आया था, जहां पर उसे मिलने के लिए सेलही आता है, जो कि मेंटल असाइलम से छूट गया था और वो एमरा से नूरदान के बारे में पूछता है, जिस पर एमरा कहता है कि उसकी नूरदान से उस दिन के बाद कोई बात नहीं हुई, जिस पर सेलही उसे कहता है कि नूरदान ने तुमसे कई बार बात करनी चाहिए, लेकिन तुम उसे इग्नोर कर दिया करते थे। दरअसल नूरदान एमरा की गर्लफ्रेंड थी। इसके बाद सेलही टॉपिक चेंज करते हुए कहता है कि अगर तुम्हें इन सबसे छुटकारा पाना है तो तुम्हें शैतान से मदद मांगनी पड़ेगी। और उसे सेलही ये भी बताता है कि मुझे ये किताब मेरे फ्रेंड के अंकल ने दी थी, जो कि ब्लैक मैजिक जानते हैं, और उन्होंने ही मुझसे कहा था कि इस रिंग का इस्तेमाल करके तुम कुछ भी हासिल कर सकते हो। जिसके बाद वो फिर से एक रिचुअल करते हैं, जिसमें सेलही उस बुक से कुछ एन्चांटमेंट पढ़ता है और उस सोलेमोन रिंग को टेबल के बीच में रखता है। और अब हम क्लियरली सेलही के अंदर जिनको साफ साफ देख पाते हैं, जिससे सेलही एमरा को छोड़कर जाने के लिए कहता है और एक पेपर को जलाता है, जिसके बाद वहां सब कुछ शांत हो जाता है। लेकिन एमरा के पूछने पर सेलही बताता है कि उसे नहीं पता कि जिन यहाँ से पूरी तरह गए हैं कि नहीं। जिसके बाद वो लोग अपने सवालों के जवाब को पाने के लिए उसी ओझा के पास जाते हैं, जहां वो ओझा से सब कुछ बताते हैं। तो ओझा उनसे पूछता है कि क्या तुमने वो किताब को इस्तेमाल किया था, जिसका जवाब एमरा हाँ में देता है। अब यहाँ पर ओझा सैलही को फटकार लगाते हैं तो उसके अंदर फिर से वही जिन आने लगता है, जिस पर ओझा सैलही को वहां से कुछ देर के लिए निकाल देते हैं और फिर वो एमरा को बताते हैं कि इस किताब के जरिए इन्होंने शैतानों के साथ कोई डील की है। अब ओझा सैलही और एमरा के साथ एक रिचुअल करता है, जहां पर वो एक बर्तन में दोनों से अपना हाथ काटकर उसमें खून डालने को कहता है और वो दोनों ऐसा ही करते हैं और वो खून ओझा अपने सामने वाले बर्तन में डाल देता है। फिर वो तीनों एक एक कागज जलाकर अपने सामने वाले पानी में डाल देते हैं और फिर ओझा अपने खून वाले पानी के कुछ छींटे उन दोनों पर मारता है। और यहाँ पर हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है, जहाँ पर हम देखते हैं कि नूरदान एमरा से मिलने आई होती है, जहाँ पर सेलही भी होता है और एमरा ये सुनते ही कि वो उसके बच्चे की माँ बनने वाली है, उससे वहीं से निकाल देता है, जिस पर सेलही नूरदान के साइड से एमरा को समझाने की कोशिश करता है, लेकिन एमरा उसे इस मैटर से दूर रहने की धमकी देता है। और फिर नूरदान एमरा से एक बार बात करने के लिए कई बार उससे कांटेक्ट करने की कोशिश करती है, लेकिन एमरा उसे हर बार की तरह इग्नोर कर देता है। जिसके बाद हमें उससे पहले का सीन दिखाया जाता है, जहां पर एमरा नूरदान के साथ जबरदस्ती करता है और वहां से हटकर शीशे के सामने खड़ा हो जाता है। तभी वहां फिर से एमरा आता है और नूरदान को रोता हुआ देखकर उससे पूछता है कि आखिर तुम्हें क्या हुआ, जिस पर नूरदान उसे वहां से जाने के लिए बोल देती है, जिस पर एमरा को कुछ समझ नहीं आता है कि आखिरकार उसने किया क्या है और वो वहां से जाने लगता है। इसी बीच हम शीशे के सामने एमरा के हमशक्ल को देखते हैं, जो कि वहां पर खड़ा होने के बावजूद भी किसी को नहीं दिख रहा था और उसका रिफ्लेक्शन शीशे में ओझा के रूप में दिखाई दे रहा था। अब यहाँ पर मतलब साफ था कि ओझा ही वो अजाजिल जिन था जिसने नूरदान का रेप किया था और एमरा तो बिल्कुल बेकसूर था। इसके बाद कहानी प्रेजेंट में आती है, जहां पर ओझा अपने जिन वाले रूप में आता है और वो सबसे पहले सलही को मारता है और जब वो एमरा को मारने जाता है तो एमरा अपने दादाजी के कहे अनुसार गॉड से मदद मांगने लगता है। जिसके बाद सीन कट होकर एमरा के पिता की तरफ शिफ्ट होता है, जहां पर वो पुलिस के साथ अपने बेटे की तलाश में उस ओझा के गांव में आए हुए थे, जहां उन्हें पता चलता है कि ये गांव पिछले तीस सालों से वीरान पड़ा हुआ है और यहाँ कोई भी नहीं रहता, जिस बात से एमरा के पिता बहुत ही ज्यादा शॉक्ड हो जाते हैं। इधर पुलिस को पास की ही बिल्डिंग में सैलही की लाश मिलती है और एमरा वहां उन्हें डरा हुआ मिलता है जो कि अभी भी जिंदा था, जिसके बाद उसके पिता एमरा को लेकर वहां से चले जाते हैं और इसी के साथ ये मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। लेकिन पार्ट टू अभी भी बाकी है दोस्तों। अब दोस्तों इस मूवी से रिलेटेड कुछ चीजों को मैं आपको डिटेल्ड में बताता हूँ। दरअसल इस मूवी में अजाजिल ने एमरा के भेष में नूरदान का रेप किया, जिससे वो प्रेग्नेंट हो गई थी और इसी के कारण सैलही को लगा कि नूरदान की इस हालत का जिम्मेदार एमरा है और उसने एमरा से बदला लेने के लिए ब्लैक मैजिक की सहायता से अजाजिल से मदद मांगी और उसे खुद की बॉडी और माइंड को पोजेस करने दिया ताकि वो एमरा को कई तरीके से परेशान कर पाए और एमरा के सपने सैलही के ब्लैक मैजिक के नतीजे थे। और ये सब सैलही ने इसलिए किया था क्योंकि वो नूरदान से सच्चा प्यार करता था। लेकिन जब सैलही मेंटल असाइलम में था तो दोनों के बीच में कई बातें भुलाकर एमरा उससे मिलने आया था। तो सैलही ने सोचा कि अगर वो अजाजिल की शरण में चला जाएगा तो अजाजिल शायद उसे बख्श दे, इसीलिए वो एमरा को तरह तरह के टोटके बताया करता था क्योंकि वो नहीं चाहता था कि अजाजिल उसके दोस्त को ले जाए। इधर अजाजिल एमरा उसके फादर को एक ओझा के रूप में मैनिपुलेट करने लगा, जिसके बाद सारे रिचुअल पूरे होने पर वो एमरा के साथ साथ सैलही को भी मारने के लिए अपने असली रूप में आया, जिससे सैलही वहीं पर मारा गया। लेकिन एमरा अपने दादाजी के कहे अनुसार उस वक्त गॉड को याद किया, जिससे अजाजिल उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाया। और हम आखिर में पुलिस वालों के द्वारा बताए जाने पर समझ पाते हैं कि उस गांव में अजाजिल ने एमरा और उसके पिता को अपने इल्यूजन में फंसाया था। और इस तरह ये मूवी हमें गॉड, अल्लाह और भगवान पर विश्वास करना सिखाती है, जिसको अगर आप सच्चे दिल से याद करोगे तो वो आपकी मदद जरूर करेगा। तो दोस्तों ये था Hindi explanation Seytan i Racim part one का। दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आती है या नहीं पसंद आती है तो लाइक, डिसलाइक या कमेंट जरूर किया करें, जिससे हमें पता चलता है कि आपको हमारा बनाया हुआ कंटेंट कितना पसंद आ रहा है और कितना नहीं आ रहा है। और दोस्तों अगर आपको वाकई हमारा काम पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में।